हेलो गाइस, आज हम बना बनाएँगे व्रत में खाई जाने वाली sama ke chawal ki kheer. बहुत ही नए तरीके से आपको बहुत पसंद आएगा। तो प्लीज़ आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएँ जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये मैंने एक कटोरी sama ke chawal लिए हैं, जिसे मैंने एक घंटा पहले भिगोने के लिए रख दिए थे और हमारे sama ke chawal अच्छे से फूल भी गए हैं। अब हम लेंगे खीर का सामान जिसे हम, जिसकी हमें ज़रूरत है। यहाँ पे एक कटोरी मखाने लेंगे, दो टेबलस्पून चिरौंजी लेंगे जो खीर में डाली जाती है, चार टेबलस्पून हम मिल्क पाउडर लेंगे, इससे हमारी खीर का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये ग्रेटेड किया हुआ नारियल है सूखा, दो टेबलस्पून, या दो टेबलस्पून हम किशमिश लेंगे। यहाँ कटे और साबुत बादाम लिए हैं। खीर की खुशबू के लिए इलायची लेंगे। सूखा नारियल है जिसे मैंने लंबा लंबा काट के रख लिया है। इसे खीर में लंबे लंबे पीसेस बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक टेबलस्पून देसी घी डालेंगे। आप जो भी व्रत में खाते हैं आप उसका यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सबसे पहले मखाने डालूँगी। गाइस, आपको जो भी ड्राई फ्रूट अच्छे लगते हैं आप उनका यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जो मेरे पास है मैं वो सब डाल रही हूँ। सभी ड्राई फ्रूट को हम अच्छे से स्लो गैस पे रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट किए हुए ड्राई फ्रूट खीर में बहुत ही अच्छे लगते हैं। अब हम इसे धीरे से चलाएँगे, हमें ज़्यादा भी रोस्ट नहीं करना है। आप देख सकते हैं हमारे सभी ड्राई फ्रूट रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। मैं यहाँ पे एक लीटर दूध ले रही हूँ। अब हम इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे जिससे दूध हमारे नीचे कढ़ाई में जले नहीं। इसी तरह से हम बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं दूध हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें sama ke chawal डालेंगे, जिसे मैंने दो बार इसे वॉश कर लिया है अच्छे से। अब हम इसे बीच-बीच में चलाएँगे। चलाते ज़रूर रहना है गाइस, न वरना हमारे चावल नीचे से लग जाएँगे और स्मेल है जो अच्छी नहीं आएगी। तो हमें बीच-बीच में चलाते ही रहना है। दूध में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें छोटी इलायची का पाउडर डालेंगे, इससे खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। अब हम इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे। अगर आप नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मिल्क पाउडर से हमारी खीर बहुत ही अच्छी बनती है। अब कटे हुए बादाम डालेंगे, किशमिश डालेंगे।
कोकोनट का बुरादा डालेंगे और सभी को हम अच्छे से चलाएंगे। खीर को हम चलाते रहेंगे बीच बीच में। आप देख सकते हैं धीरे धीरे हमारी खीर गाढ़ी हो रही है। अब हम कटा हुआ सूखा नारियल डालेंगे, मखाने डालेंगे और फिर से चलाएंगे। गाइस, ये बहुत ही अच्छी और टेस्टी खीर बनती है जो आप व्रत में आसानी से खा सकते हैं। भुनी हुई चिरौंजी जो हमने रोस्ट करके रखी थी वो डालेंगे। तो प्लीज़ गाइस, आप कमेंट और लाइक ज़रूर करते रहा करें और फुल वीडियो वाचिंग करा करें। कि जब तक आप फुल वीडियो वाचिंग नहीं करोगे आपको हमारी रेसिपी समझ में नहीं आएगी। हमने यहाँ पे चीनी डाल दी एक बड़ी कटोरी, आप अपने मीठे के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे रोज़ पेटल के लीफ डालेंगे, इससे हमारी खीर बहुत ही देखने में अच्छी लगती है। आप देख सकते हैं खीर हमारी बनकर तैयार हो गई है और गाढ़ी भी अच्छी हो गई है। ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी हो जाती है। अब हम इसे मटकों में, छोटे-छोटे मटकों में सर्व करेंगे, जिसे हमने इसका नाम मटका खीर रखा है। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो प्लीज़ गाइस, आप ज़रूर ट्राई करना और प्लीज़ फुल वीडियो वाचिंग करा करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी ये समा के चावल की मटका खीर कैसी लगी है। के बताएं कि आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो कौन सी चाहिए, तो हम आपके लिए वही वीडियो लेकर आएंगे। मटका खीर फ्रिज में रखें और ठंडी ठंडी खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। Thank you for watching guys.